नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। 2023 के साल की शुरुआत हो चुकी है और 2023 का साल धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। समय बदल रहा है, इसकी फीलिंग्स हम महसूस कर सकते हैं। समय में काफी ज्यादा बदलाव देखने को मिल रहा है और यहीं पर एक सवाल निकल के आता है कि क्या 2023 एक भयानक साल होने वाला है? क्या 2023 का जो ये साल है ये विश्व युद्ध लेकर के आ रहा है? और क्या 2023 में हम मंदी के फेर में कभी उलझ के रहेंगे या बाहर भी निकल पाएंगे? मतलब कि मंदी हमें परेशान करेगी या हम मंदी से बच पाएंगे, ये जानना और समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। इकोनॉमिकल क्राइसिस से बच पाएंगे या नहीं, और साथ ही साथ वॉर, वर्ल्ड वॉर थर्ड यहां पर हमें देखने को मिलेगा या नहीं। देखिए 2023 जब शुरू हुआ था तो यहां पर कन्या लग्न की कुंडली यहां पर बनते हुए दिखाई दी थी और एक इंपॉर्टेंट चीज जो यहां पर थी वो बहुत इंटरेस्टिंग है यहां पर कि केतु के नक्षत्र में 2023 में हमने प्रवेश किया था और 2023, 2023 केतु का ही नंबर है। केतु का साल, केतु के नक्षत्र का साल और केतु की प्रभाव जो हम यहां पर देख रहे हैं ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रभाव देखने को मिलेंगे। मैंने केतु के गोचर का वीडियो भी बताया है आप सभी को, उसमें भी मैंने एक्सप्लेन किया है कि केतु बहुत रहस्यमयी तरीके से इस साल को लेकर के चलने वाला है, इसीलिए 2023 एक अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स वाला साल रहेगा और काफी ज्यादा सोचे समझे रिजल्ट न निकल के, जैसा सोचा वैसा न निकल के कुछ और निकल के आएगा, इस तरह के योग यहां पर जरूर बनते हैं। काफी सारे लोग, I don't know why, but दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि वर्ल्ड वॉर के दिमाग में रख करके बैठे हैं कि हो जाए, हो जाए, हो जाए। मुझे नहीं पता कि आप लोग क्यों चाहते हैं कि वर्ल्ड वॉर हो जाए। वैसे बाय गॉड ग्रेस, भगवान की दुआ से और ग्रहों और नक्षत्रों की कैलकुलेशन से 2023 अगेन वॉर वाला साल तो नहीं दिखाई देता। मैं नहीं कहूंगा कि 2023 में कहीं पर भी वॉर के चांसेस यहां पर दिखाई देते हैं या ग्रहों की कैलकुलेशंस उतनी ज्यादा खराब है, ऐसा नहीं कहा जा सकता। कुछ और गंभीर स्थितियां आना बाकी हैं, कुछ और देशों में अभी छोटी-छोटी लड़ाई होना बाकी है, उसके बाद जाकर के एक वॉर का सिनेरियो क्रिएट होगा जिसमें अभी एक लंबा समय है। इसका मतलब यह है कि 2023 डेफिनेटली विश्व में थोड़ी सी अशांति लेकर के जरूर आता है, थोड़ा सा प्रॉब्लम्स लेकर के जरूर आता है, बट वॉर के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये वॉर बिल्कुल भी नहीं है। 2022 के लिए भी मैंने यही कहा था, 2021 के लिए, 2021 के लिए भी मैंने यही कहा था। एंड पिछले 3 साल से वॉर को लेकर के काफी सारी बातें शुरू हो चुकी है।
अमेरिका, चाइना, भारत, रशिया, हर एक देश के लिए कई सारी बातें हो चुकी है। एंड ट्रस्ट मी, मुझे नहीं पता कि आप सभी के दिमाग में इस तरह के ख्याल क्यों आते हैं और कैसे आते हैं। बीच में जब स्थितियां काफ़ी गंभीर हो चुकी थी लास्ट ईयर, तब भी सभी ने यही कहा था कि बस परमाणु अटैक होने वाला है, ये होने वाला है, वो होने वाला है, सितंबर में हो जाएगा, अक्टूबर में हो जाएगा। 2022 का पूरा साल निकल गया, कहीं कुछ भी नहीं हुआ, पत्ता तक भी नहीं हिला और विश्व युद्ध जैसी कोई संभावनाएं भी यहाँ पर नहीं देखने को मिली। 2023 में भी फिर वही वाली बातें यहाँ पर शुरू हो चुकी है और हम सभी रुक नहीं रहे हैं इन बातों को करने से। यही हमारा सबसे बड़ा ड्रॉबैक है कि हम एनवायरनमेंट में नेगेटिविटी को बढ़ा रहे हैं, हम एनवायरनमेंट में नेगेटिविटी को पुश कर रहे हैं और इसी वजह से हम सभी परेशान होते जा रहे हैं। वॉर का सिनारियो नहीं देखने को मिलेगा, बट हाँ, अशांति और किसी न किसी देश के बीच में प्रॉब्लम, परेशानियां जरूर देखने को मिलेगी और इसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कतें महसूस होगी। अच्छी बात क्या है कि रशिया और यूक्रेन के युद्ध के बीच में एक कहीं ना कहीं विराम लगने वाला है, मतलब कि कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिल सकते हैं। कोई ना कोई देश यहां पर संभल कर समझदारी के साथ आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा चीजों को और इसकी वजह से रशिया और यूक्रेन के बीच में किसी न किसी तरह से बैलेंस बनना शुरू होगा। मतलब कि इन दोनों के बीच की लड़ाई विश्व युद्ध के सिचुएशंस को क्रिएट नहीं करती और ये एक अच्छी चीज है। यहीं पर चाइना अभी विश्व युद्ध शुरू करता हुआ नहीं दिखाई देता। चाइना और इंडिया के बीच में कभी कभार मतभेद होंगे, बट फिर सामंजस्य भी बनेगा और चीजें फिर ठीक होते हुए दिखाई देगी। तो इसी वजह से ये भी विश्व युद्ध की कैलकुलेशन में नहीं आता। हालांकि पूरे साल 2023 का जो पूरा साल है ये नॉर्थ डायरेक्शन के लिए बहुत ज्यादा खराब है। इस वजह से नॉर्थ में और भी कई कंट्रीज होंगी जिनके बीच में परेशानियां रहेंगी, आपसी मतभेद बढ़ेगा और उसकी वजह से थोड़ा सा कैलकुलेशंस यहां पर उनके लिए खराब होते हुए नजर आती है। ये भी बहुत जल्दी हमें देखने को मिल जाएगा। और यहीं पर हम बात करें कि अमेरिका क्या करेगा, तो देखिए अमेरिका अभी उस सिचुएशन में नहीं है कि वो किसी भी वॉर को सपोर्ट करे या किसी भी वॉर में इन्वॉल्व हो जाए। और ग्रहों नक्षत्रों की चाल के हिसाब से देखा जाए तो अमेरिका के प्लैनेट्स अभी उस लेवल पे अपने आप को स्ट्रांग नहीं दिखाते। तो ये एक प्लस पॉइंट है कि वॉर के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा नहीं है। अब मंदी की अगर हम यहाँ पर बात कर लें, इकोनॉमिकल क्राइसिस की यहाँ पर बात कर लें, तो देखिए मैं शायद बहुत लंबे समय से आप सभी को इकोनॉमिकल क्राइसिस की तरफ बोलता आ रहा हूँ कि ये दौर शुरू हो रहा है, ये दौर शुरू हो रहा है, और हमने देख ही लिया कि 2022 ने जाते जाते उस दौर को शुरू कर दिया और कई बड़ी कंपनियों को कुछ महत्वपूर्ण डिसीजंस लेने पड़े और कई सारे लोगों को अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ा। अब हम यहाँ पर मंदी के फैर में आ चुके हैं और डेफिनेटली अमेरिका काफी ज्यादा संघर्ष करता हुआ नजर आएगा और अमेरिका को मंदी से बाहर निकलने में कम से कम 7 से 8 महीने का समय अभी यहां पर लगता है। चाइना भी यहां पर काफी ज्यादा परेशान होता हुआ नजर आएगा। एक इकोनॉमिकल फ्लक्चुएशन चाइना में भी देखने को मिलेगा, पर चाइना बहुत जल्दी स्टेबल करता हुआ नजर आएगा और बहुत जल्दी वर्ल्ड से चाइना को सपोर्ट मिलता हुआ नजर आएगा। और यही एक इंटरेस्टिंग फेज बनेगा जहां पर चाइना फिर से अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश करता हुआ नजर आएगा।
बहुत अच्छी बात क्या है कि भारत के ऊपर न तो विश्व युद्ध का और न मंदी का कोई प्रभाव इस साल में 2023 में देखने को मिलेगा। भारत पूरे सेफ जोन में चल रहा है, सेफ साइड में चल रहा है और ये जो नए साल की कुंडली बनी है ये भी भारत के लिए बहुत अच्छा प्रभाव दिखाती है। हालांकि भारत में आंतरिक संघर्ष बहुत ज़्यादा होंगे, उसके बारे में मैं आपको समय समय पर गाइड करता रहूंगा एंड इस वजह से डेफिनेटली थोड़ी सी परेशानियां यहां पर भारत को ज़रूर फेस करनी पड़ेगी। बट वर्ल्ड लेवल पे हम बात करें, ग्लोबल लेवल पे अगर हम बात करें तो भारत सेफ साइड में है, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है और बहुत अच्छे लेवल पे भारत अपने आप को स्टेबल करता हुआ नजर आएगा। बट यस, मार्केट में बहुत उठा पटक बनेगी, काफी ज्यादा उथल पुथल मार्केट में रहेगी। और एक चीज मैं आपको कह देता हूं कि 2023 का ये मार्केट जो है ये अब तक कई जितने सारे रिकॉर्ड नहीं टूटे हैं वो रिकॉर्ड तोड़ने की कैपेबिलिटी रखता है। और 2023 का ये मार्केट जो है ये बार बार अप एंड डाउन दोनों ही तरफ बड़े रिकॉर्ड तोड़ सकता है। इस तरह के योग यहाँ पर क्लियरली दिखाई देते हैं। इस साल में अगर प्रॉफिट कमाना है तो यूएस मार्केट एक बहुत सही जगह है जहां पर एक अच्छा खासा मुनाफा यहां पर अर्न किया जा सकता है और यूएस मार्केट में लॉस भी काफी होने वाला है, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा। तो इसीलिए इकोनॉमिकल क्राइसिस का पूरा का पूरा प्रभाव मार्केट के ऊपर पड़ेगा और मार्केट में काफी ज्यादा परेशानियां देखने को मिलेगी। यहीं पर मिडिल ईस्ट में कुछ चीजें अच्छी होते हुए दिखाई देगी, उसकी वजह से मार्केट में एक चढ़ाव, मतलब एक अच्छी चीज यहां पर जरूर देखने को मिलेगी। क्रूड ऑयल काफी ज्यादा फायदा देगा, इसके बारे में मैं market by VedicAstrology channel पर अपने बार वीडियो में जरूर एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे और कौन से समय में क्रूड ऑयल यहां पर आपको फायदा देता हुआ नजर आएगा। बट ओवरऑल जो ये 2023 का साल है ये देखिए अगेन थोड़ा स्लो साल रहेगा शुरुआत में, शुरू के तीन महीने बहुत धीरे धीरे निकलेंगे, फिर एकदम से स्पीड बनेगी, राइज करेगा और पांच महीने फिर बहुत अच्छे जाएंगे और फिर एक महीने का वापस ब्रेक आएगा और फिर वापस से चीजें स्मूथ हो जाएगी। सो बहुत ज़्यादा डरावना साल नहीं है, बहुत ज़्यादा भयानक साल नहीं है और बहुत ज़्यादा परेशानियों वाला साल नहीं है। अच्छा साल है, स्पिरिचुअल में इन्वॉल्व होने का साल है, अपनी इनर पावर को स्ट्रांग करने का साल है और अपनी चीज़ों को बैलेंस करने का साल है। एंड डेफिनेटली 2023 में हम मंदी से पार निकल जाएंगे और युद्ध की तैयारियां हमें अभी नहीं करनी है, इस बात का आप सभी विशेष ध्यान रखिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।